हेलो दोस्तों, Bado ko pranaam और choto ko pyar, Mehul's tech support में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ा, हम अपने मोबाइल के जरिए बिना कोई डॉक्यूमेंट अपलोड किए अपने नए PAN card के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसका ful process आज इस video में हम देखने वाले हैं। तो दोस्तों, आप ये video अच्छी तरह से देखना और पूरा process अच्छी तरह से समझना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि भाई मेरे दर्शकों का PAN card पहले ही ट्राई में अपने घर तक आसानी से पहुँच जाए। और हाँ दोस्तों, आपको video हेल्पफुल हुआ है या नहीं हुआ है, आपको पसंद आया कि नहीं आया, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, क्योंकि आपके कमेंट से ही मुझे पता चलता है कि भाई मुझे नेक्स्ट process कौन सी आपको दिखानी है। तो चलिए दोस्तों, देरी किए बिना ये process को शुरू करते हैं। Mobile से ही PAN card बनाने के लिए आपको अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र ओपन होते ही यहाँ सर्च बार में आपको NSDL type करके सर्च कर लेना है। सर्च करते ही आपको यहाँ पहली वेबसाइट online services dot N S D L dot com देखने को मिल जाती है। तो इस वेबसाइट को हम पहले ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। इस वेबसाइट का लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप वहां पे क्लिक करते ही इस वेबसाइट पे रिडायरेक्ट कर दिए जाओगे। यहाँ से हमें नया PAN card के लिए अप्लाई करना है, तो यहाँ हमें दो ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाते हैं, अप्लाई ऑनलाइन और रजिस्टर यूज़र। तो हमें अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर लेना है। इसके नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है एप्लीकेशन टाइप का, तो हम यहाँ से new PAN card Indian citizen को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है कैटेगरी, इसमें हम इंडिविजुअल सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको नीचे यहाँ टाइटल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसमें श्री, श्रीमती या कुमारी आपको सिलेक्ट करना है। आपके एप्लीकेशन के रिगार्डिंग जो आप सिलेक्ट कर लीजिए, मैं यहाँ श्री सिलेक्ट कर रहा हूँ। इसके बाद हमें नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है लास्ट नेम या सर नेम। आप जिसका भी PAN card बना रहे हो उसका लास्ट नेम यानी कि उसका सर नेम हमें यहाँ बहुत अच्छी तरह से फिल कर देना है। अगर किसी का सर नेम नहीं है तो उसका फर्स्ट नेम ही आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद हमें यहाँ नीचे अपना फर्स्ट नेम जो भी है वो यहाँ पे टाइप कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन मिडल नेम का है, तो हमें यहाँ पे अपना मिडल नेम अच्छी तरह से फिल कर देना है। मिडल नेम फिल करने के बाद हमें नीचे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिल जाता है, तो हमारा डेट ऑफ बर्थ हमें यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद हमारा नीचे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर फिल करना है। यहाँ पे हम अपना ईमेल आईडी फिल कर देंगे और इसके बाद नीचे जो मोबाइल नंबर है उसमें अपना मोबाइल नंबर हम यहाँ से फिल कर देंगे। ये दोनों फिल हो जाने के बाद हमें यहाँ टिक मार्क कर लेना है, कंसेंट दे देना है। कंसेंट देने के बाद हमें नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है। यहाँ पे जो कैप्चा दिया है वो सेम टू सेम कैप्चा हमें यहाँ फिल कर लेना है और कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ सबमिट ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। देखो यहाँ कैप्चा दिया हुआ है, वो कैप्चा अगर आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ से आप रिफ्रेश भी कर सकते हो और यहाँ पे आपको और कैप्चा टाइप कर लेना है। मैंने कैप्चा टाइप कर लिया, यहाँ सबमिट पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। सबमिट पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे हमें इस एप्लीकेशन का टोकन नंबर मिल जाता है, तो इस टोकन नंबर को हमें कहीं पे सेव करके रख लेना है। फिर हमें कंटिन्यू विद पान पे क्लिक कर लेना है।
क्लिक करते ही यहाँ पे आपको एक नया पेज देखने को मिल जाता है। यहाँ सेव ड्राफ्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है, जिसकी वजह से हमने जो डेटा फिल किया है वो डिलीट नहीं होगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल कर दीजिए, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा how do you want to submit your PAN, यानी कि हम अपने डॉक्यूमेंट कैसे देना चाहते हैं, इसका ऑप्शन हमें यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। पहला ऑप्शन हमें दिया गया है submit digitally throughout e K Y C and e sign, यानी कि आप अपने आधार कार्ड के थ्रू ई के वाई सी करके अपना डॉक्यूमेंटेशन करना चाहते हो तो आपको फर्स्ट ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दूसरा ऑप्शन है submit scanned image throughout e sign, यानी कि आप अपने आधार कार्ड और साइन को स्कैन करके अपलोड करना चाहते हो तो आपको दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट करना है। और उसके बाद तीसरा ऑप्शन हमें मिल जाता है फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली, यानी कि आप बाय पोस्ट भेजना चाहते हो तो आपको ये ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। क्योंकि अभी मैं आधार कार्ड ई के वाई सी से अपना पान कार्ड बनाने जा रहा हूँ तो हम यहाँ पहला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ मेरा पहला ऑप्शन सिलेक्ट किया हुआ ही है, हम नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। यहाँ नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है whether physically PAN card is required. अगर आप अपना पैन कार्ड फिजिकली चाहते हो तो आपको येस पे क्लिक कर लेना है, अदरवाइज आपको नो पे क्लिक कर देना है। मैं यहाँ येस पे क्लिक रखता हूँ क्योंकि मुझे फिजिकली भी चाहिए। इसके बाद आगे हमें यहाँ अपना आधार नंबर के लास्ट फोर डिजिट हमें यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद जो नीचे ऑप्शन है उसमें हमें अपना आधार कार्ड का फ़ोटो हम अपने पान कार्ड में चाहते हैं तो हमें ये ऑप्शन में यस कर लेना है, अदरवाइज़ हमें यहाँ पे नो कर देना है। देखो मैं यहाँ सिलेक्ट करके दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं यस कर लूँगा क्योंकि मेरे आधार कार्ड का जो फोटो है वही मुझे पैन कार्ड में चाहिए, तो मैंने यहाँ यस कर लिया है। फिर हम नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। स्क्रॉल करते ही हमें यहाँ ऑप्शन मिल जाता है जेंडर, तो आप अपने यहाँ पे जेंडर सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद हमें यहाँ नेक्स्ट ऑप्शन मिल जाता है have you ever been known by any other name, यानी कि आप दूसरे कोई उधर नाम से जाने जाते हो तो आपको यहाँ यस कर लेना है, अदरवाइज आपको यहाँ नो पे ही क्लिक रहने देना है। फिर स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ नेक्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाता है whether mother is single parent, यानी कि आपके मदर सिंगल पेरेंट है तो आपको यहाँ यस कर लेना है, अदरवाइज यहाँ भी आपको नो ही रखना है। नो सिलेक्ट करने के बाद हमें नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करते ही यहाँ पे आपको अपने फादर की डिटेल देनी है, तो यहाँ फादर का सरनेम है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। फिर इसके बाद जो फादर का नेम है वो हमें यहाँ पे फिल कर देना है और फादर का जो मिडल नेम है वो हमें यहाँ पे फिल कर लेना है। मिडल नेम फिल करने के बाद आप चाहो तो आपका मदर का नेम भी आप यहाँ से फुल फिल कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। अगर ना चाहो तो आप यहाँ टाइप ना करो तो भी चलता है। इसके बाद हमें नीचे ऑप्शन मिल जाता है parents name to be printed on the PAN card, यानी कि आप अपने फादर का नाम या मदर का नाम पान कार्ड पे प्रिंटेड देखना चाहते हो वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप अपने मदर का नाम चाहते हो तो आपको यहाँ मदर के नाम पे टिक कर लेना है और अगर फादर का नाम चाहते हो तो आपको यहाँ फादर के नेम पे टिक रहने देना है। फिलहाल मैं अभी यहाँ फादर के नेम पे टिक कर लेता हूँ, फिर यहाँ से हमें नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करते ही आपको नया पेज देखने को मिल जाता है। यहाँ सेव ड्राफ्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हम सेव ड्राफ्ट पे क्लिक कर लेंगे। सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करने से हमने जो पीछे डिटेल फिल की है वो डिलीट नहीं होगी। इसके बाद हमें यहाँ पे स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ हमें आप अपना सोर्स ऑफ इनकम सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप सैलराइज पर्सन है, आप सैलरी वाले पर्सन है, तो आपको यहाँ सैलरी सिलेक्ट कर लेनी है। फिलहाल मैं अभी कोई स्टूडेंट का पान कार्ड बना रहा हूँ तो मैं यहाँ नो इनकम सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन। अगर आप अपने आधार कार्ड ई के वाई सी से अपना पान कार्ड बनाना चाहते हो तो आपको यहाँ पे कोई भी डिटेल फिल करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जो हमारा दूसरा ऑप्शन है वो है रेसिडेंस एड्रेस का। हमारा जो एड्रेस है वो हमारे आधार कार्ड से ले लिया गया है, तो हम इसको भी खाली छोड़ देंगे और नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। नीचे हमें दूसरा अपना ऑफिस एड्रेस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप कहीं पे भी जॉब करते हो, काम करते हो, उसका एड्रेस आप यहाँ देना चाहते हो तो आप यहाँ पे फिल कर लीजिए, अदरवाइज इसको भी आप ब्लैंक ही छोड़ दीजिए और नीचे स्क्रॉल करके आ जाइए। नीचे हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है telephone numbers and email ID details. जो हमारा कंट्री कोड है वो हमें यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। हम टाइप करके यहाँ से कंट्री कोड को सिलेक्ट कर लेंगे। फिर जो आपके एरिया का एसटीडी कोड है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद हमारा मोबाइल नंबर और हमारा ईमेल आईडी यहाँ पे फिल ही देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ मेरा मोबाइल नंबर और मेरा ईमेल आईडी, यहाँ पे मेरा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल हुआ ही मिलता है। आप देख लेंगे, चेक कर लेंगे और चेक करने के बाद हमें नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हम नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हमें सेव ड्राफ्ट पे क्लिक कर लेना है। सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करने के बाद हमें नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करते ही आपको यहाँ चार ऑप्शन मिल जाएंगे, area code, AO type, range code और एओ नंबर। आपको यहाँ पे कोई भी डिटेल फिल नहीं करनी है, यह खाली छोड़ के हमें नीचे स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पे हमें ऑप्शन मिल जाता है for help on AO code select from the following. यहाँ से हम अपना एओ कोड सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हमें यहाँ इंडियन सिटीजन सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमारा स्टेट जो भी है वो हमें यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट सिलेक्ट करने के बाद हमारा जो भी सिटी है वो सिटी हमें यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिटी सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ चूज एओ कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो उसमें दो तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। जो भी तहसील है वो तहसील के हिसाब से आपको यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। इसमें से जो भी तहसील आपको जो भी क्रम में आता है, जो भी वर्ड में आता है, वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ये सिलेक्ट करते ही आप ऊपर स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ सारी डिटेल अपने आप ही फिल हुई देखने को मिल जाएगी। ये कंप्लीट फिल हो जाने के बाद हमें यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही फिर से हमें सेव ड्राफ्ट पे क्लिक कर लेना है और सेव ड्राफ्ट पे क्लिक करते ही हमें नीचे स्क्रॉल कर लेना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ कोई भी डिटेल फिल नहीं करनी है, सिर्फ आपको डिक्लेरेशन में डिक्लेरेशन देना है। तो यहाँ पे हमें डिक्लेरेशन फॉर्म ने यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक करके हमें हिम सेल्फ और हर सेल्फ पे क्लिक कर लेना है। और इसके बाद आपके सिटी का नाम आपको यहाँ प्लेस में टाइप कर लेना है। इसके बाद टाइप करने के बाद आपको यहाँ सबमिट पे ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है।
यहाँ देखो सबमिट का ऑप्शन देखने को मिलता है तो हम यहाँ सबमिट पे क्लिक कर लेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपको यहाँ नया पेज देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे हम स्क्रॉल कर लेंगे तो पर्सनल डिटेल में आपको अपने आधार कार्ड के फर्स्ट फोर डिजिट आपको यहाँ टाइप कर लेने हैं। आधार कार्ड के फोर डिजिट टाइप करने के बाद आपको नीचे यहाँ अपनी एप्लीकेशन की पूरी डिटेल देखने को मिल जाती है। तो नीचे स्क्रॉल करते जाइए और पूरी डिटेल अच्छी तरह से देखते जाइए। अच्छी सब डिटेल सही है तो आप यहाँ प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। अगर कोई गड़बड़ आपको देखने को मिलती है तो यहाँ हमें एडिट का बटन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से आप अपनी डिटेल को सुधार भी कर सकते हो। अगर कोई डिटेल में कोई सुधार नहीं है तो आपको यहाँ प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर लेना है। प्रोसीड पे बटन पे क्लिक करते ही हमें पेमेंट गेटवे पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पेमेंट आप तीन तरह से कर सकते हो। पहला ऑप्शन है डिमांड ड्राफ्ट के जरिए, दूसरा ऑप्शन है ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम और तीसरा ऑप्शन है online payment through bill desk, यानी आप ऑनलाइन भी पेमेंट कर सकते हो। मैं यहाँ पेटीएम के जरिए पेमेंट करने वाला हूँ। पेमेंट ऑप्शन सिलेक्ट करने के बाद हमें नीचे स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पे हमें जो भी फ़ी, जो पैन कार्ड की फ़ी है वो हमें देखने को मिल जाती है। फ़ी को देखने के बाद यहाँ हमें एग्री पे क्लिक कर लेना है और प्रोसीड टू पेमेंट पे हमें क्लिक कर लेना है। प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करते ही हमें यहाँ अपना ट्रांजेक्शन आईडी नंबर देखने को मिल जाता है। फिर हमें नीचे पे कन्फर्म पे क्लिक कर लेना है। पे कन्फर्म पे क्लिक करते ही हमें कुछ भी प्रोसेस नहीं करनी है, ये अपने आप ही हो जाएगा। हमें यहाँ थोड़ी प्रोसेस देखने को मिल सकती है, थोड़ी देर लग सकती है, मगर हमें यहाँ कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ वेट करना है। वेट करने के बाद देखो यहाँ पे पेमेंट रिसिप्ट आ चुकी है। यहाँ मेरा पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पे ट्रांजैक्शन रेफरेंस नंबर भी हम देख सकते हैं और हमारा पेमेंट यहाँ कंफर्म आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ मैंने पेमेंट सक्सेसफुली कर दिया है। यहाँ पे मुझे कितना अमाउंट कटा है वो भी देखने को मिल जाता है और बैंक रेफरेंस नंबर जो है वो भी हमें यहाँ देखने को मिल जाता है। ये सारी डिटेल देखने के बाद नीचे हमें कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हम यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमें यह नया पेज देखने को मिल जाता है। इसमें हमें अपना आधार कार्ड को ऑथेंटिकेट करना है, तो हम नीचे स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद हम नीचे आ जाएंगे। नीचे हमें ऑथेंटिकेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हम ऑथेंटिकेट पे क्लिक कर लेंगे। ऑथेंटिकेट पे क्लिक करते ही हमें नया एक पेज देखने को मिल जाता है। यहाँ कंटिन्यू विथ ई के वाई सी हम पर क्लिक कर लेंगे। कंटिन्यू विथ ई के वाई सी पे क्लिक करते ही आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसमें एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी हमें यहाँ फिल कर देना है। ओ टी पी फिल करने के बाद यहाँ से हमें सबमिट कर लेना है। सबमिट करते ही यहाँ एक नया पेज ओपन होकर आपके सामने आ जाएगा। यहाँ कंटिन्यू विथ ई साइन पे हमें क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू विथ ई साइन पे क्लिक करते ही हमें एक नया पेज देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हमें टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और उसके बाद आपके पास अगर वर्चुअल आईडी है तो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। अगर वर्चुअल आईडी नहीं है तो आपको अपना आधार नंबर यहाँ पे फिल कर देना है। आधार नंबर फिल होने के बाद हमें ये नीचे यहाँ सेंड ओटीपी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हमें सेंड ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करते ही फिर से आपके आधार कार्ड के रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी हमें यहाँ फिल कर देना है। फिल करने के बाद वेरीफाई ओटीपी पे हमें क्लिक कर लेना है। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते ही आपको यहाँ एक नया पेज देखने को मिल जाएगा। इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको अपना एक्नॉलेजमेंट पेज देखने को मिल जाता है।
एक्नॉलेजमेंट स्लिप देखने के लिए आपको यहाँ enter the password to open the PDF, यानी कि आपके जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड है, वो पासवर्ड आपको यहाँ पे फिल कर देना है। पासवर्ड में जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ विदाउट स्लैश टाइप कर लिए, जो जो मैंने एग्जांपल में दिखाया है उसी तरह आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल कर देनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद नीचे आपको ओके का बटन देखने को मिल जाता है, तो हमें ओके पे क्लिक कर लेना है। देखो मैंने यहाँ फिल कर दिया, मैं यहाँ ओके कर लेता हूँ। यहाँ पे मेरी एक्नॉलेजमेंट स्लिप कम्प्लीटली देख सकता हूँ। अगर आप ये एक्नॉलेजमेंट स्लिप को डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको यहाँ डाउनलोड का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह बड़ी आसानी से आप अपने मोबाइल के जरिए ही अपने नए पैन कार्ड के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। ये पैन कार्ड आपको तीन दिन के अंदर आपके ईमेल आईडी में वर्चुअली मिल जाएगा और फिजिकली पंद्रह दिन के अंदर आपके आपके एड्रेस पे आपके घर पे ही मिल जाएगा। आई होप कि दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल हुआ होगा और आपको पसंद भी आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसको एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको शेयर कर दीजिए ताकि वो भी अपने पैन कार्ड को आसानी से अपने मोबाइल के जरिए बना सके। और हाँ दोस्तों, आप ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो देखना पसंद करते हो तो मेरी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।